जय श्री राम, जय बालाजी भक्तों। मैं अपने YouTube channel Balajikikripa में आपका स्वागत करता हूँ। मैं आज हनुमान जी के जो बालाजी के भक्त हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी चीज़ लेकर के आया हूँ। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि जो हनुमान जी के भक्त होते हैं, जो बालाजी के भक्त होते हैं, जो सिर्फ उनकी भक्ति करते हैं, तो कई बार देखा गया है ऐसा, मैंने भी कई बार देखा है, उनको गुस्सा बहुत आता है हनुमान जी के भक्तों को। कुछ मेरे चैनल पे जो वीडियोस मैंने डाली थी उन पे कुछ लोगों ने कमेंट भी किए थे, एक लड़के ने कमेंट भी किया था कि मुझे गुस्सा बहुत आता है, क्या करूं। तो वैसे ही मेरे कुछ भाई, मेरे हनुमान जी के कुछ भक्त लोग हैं जिनको बहुत गुस्सा आता है। उस गुस्से के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ कि गुस्सा उनको आता है हनुमान जी की पूजा करने से, तो उनको क्या ऐसा काम करना है जो उनका गुस्सा कम हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, धीरे धीरे बिल्कुल गायब हो जाएगा, गारंटी मेरी हंड्रेड परसेंट। मैंने खुद करके देखा है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, मुझे खुद का एक्सपीरियंस है। क्योंकि बहुत पहले मैं हनुमान जी की पूजा करता था, बहुत पहले की बात है, चार पाँच साल पहले hanumanchalisa वगैरह पढ़ता था, थोड़ा ज़्यादा नहीं करता था आपकी तरह, पहले करता था, तो गुस्सा बहुत आता था। ये अब मुझे उसका रिजल्ट मालूम चला कि गुस्सा ना आए तो क्या करना चाहिए। ठीक है, बहुत लोग हैं गुस्सा गुस्सा आ रहा होता है, हाँ घर वालों को मालूम चल जाता है कि हाँ हनुमान जी की पूजा कर रहा है इसलिए गुस्सा आ रहा है। अरे तो गुस्सा ख़त्म करो ना, गुस्सा क्यों आ रहा है? गुस्सा आना ही नहीं चाहिए। कोई भी साधक हो, कोई भी पूजा पाठ करने वाला हो, उसको गुस्सा आना सही नहीं है, बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आना चाहिए उसको, क्योंकि गुस्सा आना एक निशानी, राक्षसों की निशानी होती है। ठीक है ना, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ उनके लिए कुछ भी, मैं बता रहा हूँ कि गुस्सा नहीं आना चाहिए। गुस्सा तामसिक चीज़ वालों को आता है, लेकिन कि बजरंगबली के भक्त जो होते हैं वो सात्विक होते हैं सारे, तो उनको गुस्सा क्यों आ रहा है? तो गुस्सा उनका ख़त्म करने का तरीका ये है कि जब जब जो जो भी भक्त ऐसे हैं जो हनुमान जी की पूजा करते आ रहे हैं, उन्हें गुस्सा आता है, बहुत ज़्यादा आता है, या तो वो कोई साधना करते हैं, या मंत्र जाप करते हैं, या बजरंग बाण पढ़ते हैं, या hanumanchalisa पढ़ते हैं, कोई भी मेरे भक्त बजरंगबली के भक्त जो हैं, जो गुस्सा वाले हैं, उनको एक काम ये करना है, उनका गुस्सा सौ परसेंट कम होगा। क्या करना है? <clears throat> कम नहीं, सॉरी, ख़त्म भी होगा। उनको सीताराम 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 का जाप करना है एक सौ आठ बार जब वो पूजा करेंगे। पूजा करने के एक सौ आठ बार, शायद तो पहले कर लो या एक सौ या बाद में कर लो या दोनों टाइम कर लो, जो भी आप पूजा कर रहे हैं, जो भी आप साधना कर रहे हैं, जो भी आप मंत्र जाप कर रहे हैं, वो करने के बाद आपको सही शुरुआत में और शुरुआत के बाद में, पूजा पाठ करने के बाद, शुरू में सीताराम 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 इस तरह से, और बाद में भी सीताराम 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 करके एक सौ आठ बार उनको पाठ करना है, सीताराम सीताराम। और विनती करनी है, प्रभु राम जी महाराज भगवान, राम जी भगवान, विष्णु भगवान के अवतार प्रभु हनुमान जी की मैं पूजा करता हूँ और पूजा करने से इतनी एनर्जी इकट्ठी हो जाती है प्रभु शरीर में कि वो गुस्से के रूप में निकलती है और उस एनर्जी का बैलेंस आप बनाइए, बैलेंस उसका बना दीजिए जिससे कि वो उसका बैलेंस मेरे शरीर में बन जाए और मुझे गुस्सा ना आए और मेरी आंखें लाल ना हों, छोटी छोटी बातों पर चिड़चिड़ा मैं ना हो जाऊँ। ठीक है ना। ये उनके लिए मैंने आ, मैं, मैंने बताया है जो छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाते हैं और छोटी छोटी बातों पर उनको एकदम से हाइपर हो जाते हैं। हनुमान जी के जो भक्त हैं, शायद वो राम जी का नाम नहीं लेते हैं या कम लेते हैं या बहुत कम लेते हैं या फिर लेते ही नहीं है, उन नहीं है उनको जय सिया राम, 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 जय सिया राम भी बोल सकते हैं, जय सिया राम, ठीक है। सीता माता भी और राम जी भी, दोनों का नाम लेना है और उनका गुस्सा देखना कैसे धीरे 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 दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन कम होता चला जाएगा। सौ परसेंट की बात है, गुस्सा उनका कम होगा ही होगा। नहीं कम हो रहा है तो फिर कुछ और दिक्कत भी है, उनको ध्यान रखना, ठीक है ना। कुछ निगेटिविटी टाइप की कुछ दिक्कत हो भी सकती है साथ में, साथ में, लेकिन सौ परसेंट उनका गुस्सा गुस्सा ख़त्म होगा। जय श्री राम, जय श्री राम से भी होगा, लेकिन सबसे अच्छा जो फॉर्मूला है वो सीताराम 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 या फिर जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम। ये गुस्सा आता क्यों है, मैं शॉर्ट में बताऊंगा। गुस्सा इसलिए आता है, हनुमान जी की पूजा करने से, उनके मंत्र जाप करने से, चालीसा या बजरंग बाण या हनुमान अष्टक करने से या साबर मंत्र करने से इतनी एनर्जी, ऐसे हनुमान जी की एनर्जी इतनी तरीके से आती है ना, इतने तर, तरीके से स्पीड से आते हैं हनुमान जी, उनके दूत, उनकी शक्तियाँ, उनकी एनर्जी, तो हमारा शरीर झेल नहीं पाता, झेल नहीं पाता, एडजस्ट नहीं कर पाता, बैलेंस नहीं बना पाता, तो वो गुस्से के रूप में सबको दिखाई देती हैं, गुस्से के रूप में उसको लोगों को नज़र आती हैं, ठीक है ना। वो जल्दी जल्दी वो गुस्सा हो जाता है आदमी, तो उसको बैलेंस करने के लिए सीताराम सीताराम या फिर जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, शुरू में 108 बार और बाद में 108 बार ये करके देखिए, ये जरूर कारगर सिद्ध होगा। आप खुद देखेंगे कि हाँ सच में ये हुआ है, आपका गुस्सा कम हुआ है। हनुमान जी के भक्तो का गुस्सा जरूर कम होगा, इसे गारंटी है मेरी, जरूर कम होगा। मुझे भी बहुत गुस्सा आता था, मैं खुद ही सबको अपनी और वीडियोज़ में भी बताता हूँ कि जय श्री राम या श्री या राम जी का नाम बहुत लेना, बताता हूँ ना, बताता हूँ ना, इसीलिए बताता हूँ क्योंकि एनर्जी बैलेंस उसी से बनेगी। राम जी ही बैलेंस कर सकते हैं उनकी एनर्जी को, हनुमान जी की एनर्जी को, हनुमान जी की एनर्जी को, हनुमान जी भी एनर्जी की, हनुमान जी की इतनी एनर्जी है कि उसे कोई बैलेंस ही नहीं कर सकता दुनिया में, राम जी के अलावा, सीता माता के अलावा। तो उनके नाम से वो सब चीज़ बैलेंस हो जाती है, ठीक है। सीताराम का नाम लीजिए, सीताराम जपिए, और राम और सीताराम जपते जपते अब हनुमान जी के दर्शन भी होंगे, हनुमान जी की कृपा भी आपको मिलेगी और अच्छे ही काम होते चले जाएंगे आपके, क्योंकि आप जानते हैं सीताराम के, सीताराम तो हनुमान जी के सीने में विराजमान है, है ना, है ना। hanumanchalisa भी देख में भी सुना होगा आपने, hanumanchalisa में ही लाइन है ना, hanumanchalisa में लाइन है, राम लखन सीता मन बसिया, है ना, राम लखन सीता मन में बसे हैं उनके, हनुमान जी के। तो वो hanumanchalisa में भी लाइन है, तो लाइन बिल्कुल सच है। तो वो जब जिनके जो उनके मन में बसे हुए हैं उनका आप नाम लेंगे शुरू में हनुमान जी के, और पूजा के बाद में हनुमान, पूजा के बाद में हनुमान जी की पूजा के बाद में नाम लेंगे, तो उनकी एनर्जी अपने आप ठीक होगी और अपने आप गुस्सा आपका ख़त्म होगा। ठीक है, तो ये सब करके देखिए और आपको इससे अनुभव ज़रूर होगा। अनुभव का मतलब आपको गुस्सा जब कम होगा तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जय श्री राम, जय balaji महाराज, जय जय।